गाइस, क्या आपको भी आपके play store पर कुछ इस तरह से प्रॉब्लम आ रही है? जैसे कि आप देख सकते हैं something went wrong on और and please try again, got it. अगर आप गॉट इट पर क्लिक करते हैं, बार बार आपको ये देखने को मिलता है, तो आपको क्या करना है, इसका सॉल्यूशन क्या है वो मैं आपको इस वीडियो में डिटेल में बताने वाला हूँ, तो इस वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपको play store को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको राइट साइड में ऊपर की तरफ देखने को मिल रहा है आपका लोगो, इस पर क्लिक करना है। आपका जो अकाउंट है यहाँ पर आपको जो आपका गूगल अकाउंट आपने डाल रखा है उसको चेंज करना है, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको चेंज करना है। इसके सामने ही आपको एरो का निशान देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जैसे स्क्रॉल करेंगे आपको यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिलता है ऐड अकाउंट का। ऐड अकाउंट पर आपको क्लिक कर देना है। फिर आपके सामने गूगल शो करेगा, तो आपको फिर से गूगल पर क्लिक करना है। तो जैसे आप देख सकते हैं गूगल पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आपको चेकिंग इन्फो का यहाँ पर दिखा रहा है, चेकिंग इन्फो को इसको पूरा होने देंगे। और यहाँ से आपको क्या करना है, या तो आप न्यू क्रिएट अकाउंट बना लें, क्रिएट अकाउंट बना सकते हैं, या फिर ईमेल एड्रेस यहाँ पर डालकर अपना न्यू अकाउंट लॉगिन कर लें, ठीक है। आपकी मर्जी आप क्या करना चाहते हैं, या तो यहीं से आप जो है न्यू अकाउंट बना सकते हैं, या फिर अपना न्यू अकाउंट के नहीं बनाना चाहते तो आप जो है दूसरे अकाउंट से लॉगिन कर लीजिए जो पहले आपने बना रखा है। मतलब अपना जो अकाउंट है उसको चेंज करना है आपको, जो अपने play store में डाल रखा है, तो आपकी प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी। अगर फिर भी नहीं होती है तो आपको play store के ऊपर दबा के रखना है। यहाँ पर ऐप इन्फो का ऑप्शन दिखाएगा आपको, इस पर क्लिक करिएगा। क्लिक करने के बाद ये सेटिंग्स निकल कर आएंगी। स्टोरेज है ऊपर की तरफ, इस पर क्लिक करना है। नीचे क्लियर डेटा लिखा है, इस पर आइए, इसका क्लियर कैश कर लीजिए सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल, फिर इसका क्लियर ऑल डेटा भी कर दीजिए। ये करने के बाद अब आपको क्या करना है, तुरंत आना है अपने सेटिंग्स के अंदर। सेटिंग्स में आने के बाद आपको अबाउट फ़ोन देखने को मिल रहा है, इस पर आइए। यहाँ पर आपके मोबाइल का M I U I version जो है उस पर क्लिक करिए, जो भी आपके मोबाइल का वर्जन है, और यहाँ पर चेक करिए अगर आपको अपडेट्स आई हैं आपके वर्जन की, तो इस पर क्लिक करके चेक कर लीजिए, चेक फॉर अपडेट्स पर। तो जैसे कि आप देख सकते हैं नो अपडेट अवेलेबल। मेरा जो मोबाइल का वर्जन अप टू डेट है, अगर आपको अपडेट आई है तो अपडेट कर लें, क्योंकि अपडेट नहीं करने की वजह से भी कई बार प्रॉब्लम आ सकती है। तो इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। जैसे आप ये काम कर लेंगे आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, फिर ये एरर आपको शो नहीं होगा। आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till the bye, take care, love you all.